Hey everyone, welcome back my channel. आज के इस वीडियो में आप सीखेंगे Circular Plazo की cutting और stitching बहुत ही ज़्यादा आसान तरीके से। इस प्लाजो को हम ओनली दो मीटर Fabric से बनाकर तैयार करने वाले हैं। तो प्लाजो को बनाने के लिए मैंने लगभग दो मीटर रियोन का Fabric लिया है। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी आज की वीडियो। हमने इस दो मीटर Fabric को सबसे पहले इस तरह से चौड़ाई में फोल्ड करके अच्छे से बिछा लेना है, ये देखिए। तो अब हमने इस Fabric को एक बार और फोल्ड करना है इस तरह। तो देखिए गाइस, हमारा Fabric यहाँ से डबल फोल्ड हो चुका है, ये देखिए। अब हम अपने प्लाजो के लिए मार्किंग शुरू करते हैं। तो हमने अपने Fabric को अच्छे से इस तरह से सेट कर लेना है और सबसे पहले हमने ऊपर की साइड से ढाई इंच पर इस तरह से मार्क कर लेना है, ये देखिए। अब हमने इस मार्क पर से यहाँ से लाइन अप कर लेना है। ऊपर की साइड हमने ढाई इंच का ये Fabric बेल्ट फोल्ड करने के लिए छोड़ा है। यहाँ से हम इलास्टिक डालकर अपने बेल्ट को रेडी करेंगे। तो अब हमने यहाँ से अपने प्लाजो की लेंथ रखनी है। तो जो भी आपको टोटल रेडी लेंथ रखनी है हमने उस पर निशान लगाना है। तो मैं 36 इंच इसमें रेडी रख रही हूँ और दो इंच एक्स्ट्रा देखिए हमने यहाँ से इसमें मार्जिन के लिए ऐड कर लिया है। अब हमने यहाँ से लेंथ वाले निशान को भी इस तरह से लाइन अप कर लेना है, ये देखिए। लेंथ की मार्किंग करने के बाद में अब हम ऊपर की साइड से हिप का निशान लगाएंगे। तो जो भी आपका हिप साइज है उसका एक चौथाई हमने ले लेना है। तो देखिए यहाँ पर हमने नौ इंच पर मार्क कर लिया है। अब हम इसमें तीन इंच की लूजिंग रखेंगे। तो इस तरह से हमने बारह इंच पर मार्क कर लेना है। यहाँ से हम क्रोच एरिया का निशान लगाएंगे। तो क्रोच एरिया का निशान हम ग्यारह इंच पर लगा रहे हैं। क्रोच एरिया का निशान भी हम बिल्कुल इसी तरह लगाते हैं। जो भी आपका हिप साइज है उसमें हमने दो इंच एक्स्ट्रा लेना होता है। अब हमने क्रोच एरिया के निशान को आगे की साइड एल शेप में बढ़ा लेना है और ढाई इंच तक इसको इस तरह से मार्क कर लेना है। अब यहाँ से हम क्रोच एरिया की इस तरह हाथ से गोलाई दे देंगे, ये देखिए। इस निशान को हमने ऊपर तक इस तरह मिला देना है। तो हमारी यहाँ तक मार्किंग हो चुकी है। अब हमने नीचे की साइड से पाँचे का निशान लगाना है। तो देखिएगा जितनी भी हमारी चौड़ाई है हमने इसकी फुल चौड़ाई रखनी है, बिल्कुल इतनी ही, और अपने एंड पॉइंट तक इस तरह से इसको मिला देना है। आप ये बात ध्यान रखिए, जो हमारी ऊपर वाली लेंथ वाली निशान है हमने वहीं तक ही इसको मिलाना है। तो इस तरह हमने क्रोच एरिया तक इस निशान को मिला देना है। आप चाहे तो बिना स्केल के भी यहाँ पर इसमें हल्की सी गोलाई देते इसको मिला सकते हो। तो देखिएगा इसी के साथ हमारी मार्किंग हो चुकी है। ऊपर की साइड और नीचे की साइड हमने फोल्ड करने के लिए एक्स्ट्रा मार्जिन ले लिया है।
तो अब हमने इस प्लाजो को मार्किंग के ऊपर से कट कर लेना है। तो देखिए गाइस, हमने इसको कट कर लिया है कुछ इस तरह से। अब हम आपको एक चीज़ और बता दें, जो हमारा ये वाला पॉइंट है, हमने यहाँ से हल्की सी गोलाई दे देनी है। देखिए लगभग दो इंच का हमने ऊपर की साइड में निशान लगाया था, तो हमें दो इंच तक इस तरह से इसमें गोलाई दे देनी है ताकि ये कॉर्नर हमारा बाहर ना निकले। तो हमने यहाँ से इस गोलाई को देना है और यहाँ से इसको कट करके इस Fabric को अलग कर लेना है। अब हमने ऊपर की साइड से भी दोनों पार्ट को कट करके अलग-अलग कर लेना है। तो देखिए इस तरह से हमारे Circular Plazo की cutting हो चुकी है। अब हमने एक्स्ट्रा Fabric को हटा देना है। अब हम आपको इसकी stitching बता देते हैं। तो देखिए गाइज, हमने दोनों ही पार्ट्स को एक दूसरे के सामने उल्टा करके इस तरह से रखना है। अब दोनों पार्ट्स के आसन को इस तरह से पकड़ना है और हमने यहाँ से इसको स्टिच करके रेडी करना है। दूसरी साइड से भी हम आसन को स्टिच करके इसी तरह से रेडी करेंगे। तो देखिए गाइज, हमने इसके दोनों साइड से आसन को स्टिच करके रेडी कर लिया है। अब हमने ऊपर की साइड में जो ढाई इंच एक्स्ट्रा Fabric रखा था बेल्ट फोल्ड करने के लिए, वहाँ से हमने बेल्ट को फोल्ड करना है। तो ढाई इंच तक हमने इसको इस तरह से फोल्ड करना है और चारों तरफ सिलाई लगा देनी है। तो ये देखिए गाइस, हमने अपनी बेल्ट को इस तरह से फोल्ड कर लिया है। कितनी फिनिशिंग के साथ में बेल्ट फोल्ड हुई है। हमने यहाँ पर इसमें थोड़ा सा खुला हुआ भाग रखा है जहाँ से हमने इलास्टिक को इंसर्ट करना है। अब हमने इसको नीचे की साइड से पांचों को फोल्ड कर लेना है। तो पांचों को भी हमने सिंपल ही डबल फोल्ड करके इस तरह से इसको स्टिच कर लेना है। नीचे की साइड भी हमने डेढ़ से दो इंच एक्स्ट्रा रखा था, तो हमने यहाँ से इस तरह से इसको फोल्ड करके स्टिच करके रेडी कर लेना है। तो हमारे पांचे भी कुछ इस तरह से स्टिच हो चुके हैं। ये देखिए बहुत ही ज़्यादा आसान है ये Circular Plazo बनाना। देखिए कितने आसान तरीके से हमने अपने प्लाजो को बना लिया है। अब हमारी बचती है ओनली बीच वाली सिलाई। अब हमने इस तरह से दोनों पार्ट को आपस में अच्छे से मिला लेना है और इसमें बीच में हमने सिलाई लगाकर इसको रेडी कर लेना है। तो इसी के साथ में हमारा Circular Plazo बनकर रेडी हो जाएगा और हमने ऊपर की साइड में इलास्टिक डालकर इसको भी रेडी कर लेना है। तो देखिए बहुत ही ज़्यादा आसान तरीके से हमने इसको रेडी कर लिया है। अब मैं आपको इसका फाइनल लुक भी दिखा देती हूँ। देखिए गाइस, कितने ज़्यादा आसान तरीके से हमने इस प्लाजो को बनाकर रेडी किया है। ओनली दो मीटर Fabric से मैंने ये Circular Plazo बनाकर रेडी कर लिया है। बहुत ही प्यारा ये बनने के बाद लगा है गाइस। ये देखिए कितनी अच्छी फिनिशिंग के साथ में हमारा प्लाजो बनकर रेडी हुआ है। तो अगर आपको मेरी वीडियो, मेरे बताने का तरीका पसंद आए तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं हम आपको अपनी नई वीडियो में इसी तरह के नए नए डिज़ाइन के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।